एक तारिक को लेकर ज़नगर्णा आप यहाँ पर कराही चुके हैं आरक्षन को लेकर जितनी बाते थी यह हमारे प्रधान मंत्री आदनिया नरेंद्र मोधी जी सपस्ट और से कह चुके हैं कि आरक्षन के जो प्रवधान डॉक्टर बाबा साहे भीमरा अमबेटकर ने बनाये थे उन प्रवधानों के साथ कही कोई छेड़चाड नहीं की जाएगी तो इसके बाद राज़निती करने का क्या मतलब है और जहां तक रही बात जातिय जनगर्णा को लेकर बिहार में जातिय अधार जनगर्णा हो ही चुकी है और बाकी राज़ों में जहां पर इनकी चिंता है तो जिस गड़बंदन का ये हिस्सा है क्यों नहीं उन गड़बंदन की सरकारे जहां जहां पर है वहां पर जातिय अधार जनगर्णा कराई जाती है इससे जादा शर्मनाग बियान एक मुख्यमंत्री को और नहीं हो सकता एक मुख्यमंत्री पीछो पीछो ज़ो अपना राज्य नहीं समाल पा रही है और देखें मैं कोई दोशारोपर नहीं करना चाहता ये घटना इस तरीके की महिलाओं के साथ अगर किसी भी राज्य में होती है तो वो उतनी ही शर्मनाग है उतनी ही चिंता जनक है पर ऐसे में एक महिला मुख्यमंत्री होने के बाद आपका राज्य आज जिस तरीके से डर दहशत के शाय साय में है वहाँ पर जिस तरीके से एक महिला के साथ जितना निंदनी उस घटना की जाए उतना काम है इस तरीके की घटना घटती है और आप क्या कर रही हैं बदले में आप दोशा रोपन कर रही हैं आप दूसरे राज्यों में देख रही हैं अपने राज्य को आप समा लिए मुक्यमंत्री मम्ता बेनर जी जी आपका राज्य अगर समला रहेगा बाकी राज्य अपने अपने राज्यों को देखेंगे पर इ हमारे देश के जलने की सोच रखें हमारे देश के प्रदेशों को जलाने की सोच रखें आपकी जिम्मेदारी आपके राज्य में शांती विवस्ता स्थापित करने की हैं आप अगर उसमें नाकाम्याब रहती हैं आपके राज्य में इतनी बड़ी घटना होती है अगले दिन हुर्दंगई पहुंच जाते हैं और सारे एविडेंस को मिटा देते हैं आपने अपने राजे में एक ऐसी विवस्ता आपने स्तापित किया है जहाँ पर पॉलिटिकल कैडर को आप सरकारी विवस्ता का हिस्सा बनाती है और वो लोग जब उनमें कमी पाई जाती है भाई कौ कारी तंतर की लापरवाई नहीं थी और उसके बाद इस तरीके से दोशा रोपन करना और दूसरे राज्य को इस तरीके से धमकी देना क्या ये एक राज्य के मुख्यमंत्री को शोबा देता है ये इनकी कमजोरी को दिखाता है इनकी विफलता को दिखाता है